स्वन्ण बंदिर शांती है, सुकून है, आस्था है, अभिमान है, इसे और भी कई तरह की चीजों से लंकरित किया जा सकता है, अपनी स्थापना के बाद से ही इस गुर्दवारे का महत्वे सिखधर में काफी ज्यादा रहा है, यहाँ 24 घंटे लंगर चलता रहता है, लाखो कितनी खपत होती है, नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अबनी सहुराज की वीडियो में, मैं आपको स्वन्ण मंदिर के मेगा किचन से जुड़ी हर एक बात बताऊंगा, जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे, उससे पहले, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल क को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो इससे सबस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, स्वन्ण मंदिर के लंगर भवन में हर जाती धर में रंग और लिंग के लोग एक साथ बैट कर खाना खाते हैं, इस लंगर में कोई राजा हो या रंग, सभी के लिए समान व्यो या हर रोज 24 घंटे खुला रहता है और मुफ्त में चलता है, इस मेगा किचन में हर दिन LPG सिलेंडर के साथ 5000 किलोग्राम लकडी का उपयोग खाना बनाने में किया जाता है, यहां बरतनों की सफाई के लिए साहे 400 से जादा लोग काम करते हैं, स्वन्ण मंदिर का मेगा कि इस किचन में रोटियां बनाने की आओटोमेटिक मसीन है, जो सैक्डों रोटिया तयार कर देती हैं, इससे एक गंटे में करीब 25,000 रोटियां बना ली जाती हैं, इसके साथ ही, दाल और सबजी बनाने के लिए भी इस किचन में बड़े-बड़े कुंड है, जिनमें एक ब अपना सहयोग देते हैं, आपको बता दे, यहां सबजिया छेलने से लेकर खाना पकाने और बाद में उसे श्रधालूं के बीच परोसने तक का काम स्यवादारों के जिम्में होता है, श्रधालूं से लेकर सहर के आम लोग तक सब अपनी मर्जी से यहां सेवा करते हैं और परण मंदिर के मेगा कीचन की यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं